नमस्ते, बहुत स्वागत है। देख रहे हैं आप लोग अगस्त महीने का मासिक राशिफल मेष, वृषभ, मिथुन और कर्क वालों के लिए। इन तीन, इन चार राशियों में खास तौर पर कर्क को कुछ बहुत बड़ा मिलने वाला है मंगल के कारण। द्वितीय भाव में मंगल आ जाएगा, बताएंगे हम आगे चल करके। जानकारी यह है कि आप हमसे अभी इस समय जब आप ये कार्यक्रम देख रहे हैं ग़ाज़ियाबाद में मुलाकात कर सकते हैं। हम ग़ाज़ियाबाद आ चुके हैं। आ, मिलने के लिए आपके समक्ष जो नंबर फ्लैश हो रहा है उस पर आप कॉल या व्हाट्सएप तुरंत कर लीजिएगा, समय मिल जाएगा। 30 सितंबर से 6 अक्टूबर ये 7 दिन खास तौर पर नवमी से लेकर के अमावस्या तक हम गया जी में रहेंगे, जहां पर आपके पितरों के लिए हम उपस्थित हैं। आपके बिहाफ पर हम उनकी तृप्ति, उनकी शांति, उनका तर्पण करवाएंगे। ब्राह्मणों की व्यवस्था है यहाँ पर, आप आ भी सकते हैं। बच्चों को लेकर आइए, सब आइए, पूरी तरह से हम आपका आओ भगत स्वागत करेंगे। रहने खाने की व्यवस्था हमारी तरफ से है। जो खर्चा लग रहा है वो आप देख लीजिए कैसे आपको। देखिए, एक बात मैं आपको बताऊं तो किसी के भी पास पैसे नहीं होते, व्यवस्था देनी पड़ती है, करनी पड़ती है। किसके पास एक्स्ट्रा है, अतिरिक्त पैसा कहाँ है, सब हो जाता है। अचानक से कोई अस्पताल जाता है तो दसों लाख का बिल आ जाता है, सब व्यवस्थाएं बन जाती हैं। लेकिन अस्पताल जाना ना पड़े उसके लिए 1 लाख खर्च करना भी लोगों को भारी लगता है, लगता है ना। लेकिन जाने के बाद 10 खर्च कर देंगे, ना जाना पड़े उसके लिए 1 लाख खर्च नहीं करेंगे। ये विडंबना है, भोग है, क्या कर सकते हैं। आइए बताते हैं अगस्त महीने का राशिफल, मासिक राशिफल मेष राशि। परिवर्तन दिखाई दे रहा है आपके लिए, सकारात्मकताएं बन जाएंगी। सूर्य कर्क राशि में चतुर्थ भाव में पंचमेश होकर के आएंगे, शिक्षा में उन्नति होगी, पढ़ाई अच्छी करेंगे। दिनांक 7 से 12 अगस्त के बीच में कुछ विशेष उपलब्धि मिल सकती है। 16 से 22 तक कहीं नई जगह एडमिशन हो सकता है। एजुकेशन लोन के लिए अप्लाई किए होंगे तो 10 से 14 के बीच में संभावना बनती है। व्यापार थोड़ा तकलीफ देगा शुरुआती समय पर, 10 अगस्त तक संभालिएगा। 10 अगस्त के बाद बिजनेस में लय पकड़ेगा। पार्टनरशिप 16 से 24 के बीच में खंडित हो सकती है। 22 से 28 के मध्य कहीं निवेश के लिए समय अनुकूल है। प्राइवेट सेक्टर मेष राशि अगस्त महीना 2021। प्राइवेट सेक्टर की जॉब प्रभावित होगी 5 से 12 के बीच में। बॉस के साथ इम्बैलेंस सिचुएशन रहेगा।
सोलह से बाईस के बीच में कहीं नई जगह अप्लाई करेंगे तो रिजल्ट पॉजिटिव आएगा। चौबीस छब्बीस के बीच वाहन का सुख दिखाई देता है। गवर्नमेंट सेक्टर, मेष राशि, अगस्त 2021। सरकारी क्षेत्र वालों को तनाव बढ़ता हुआ दिखाई देता है। कुछ आरंभिक स्थिति 10-11 तारीख तक की ठीक नहीं है। काम की अधिकता, फ्रस्ट्रेशन और तनाव बढ़ेगा। 10-11 के बाद उत्तरोत्तर धीरे धीरे आपका पांव जमना शुरू होगा। बॉस के साथ विवाद 8 से 16 के बीच दिखाई देता है। वाणी पर अंकुश जरूर रखें। दाम्पत्य जीवन, मेष राशि, यहाँ स्थिति ठीक नहीं है। किसी न किसी का हस्तक्षेप बढ़ रहा है। शुरुआती समय वाणी पर ध्यान दीजिए। द्वितीयस्थ द्वितीयेश शुक्र कुटुंब भाव का कारक परेशान कर सकता है। लव लाइफ बहुत अच्छा है, कोई रुकावट परेशानी नहीं आएगी। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो थोड़ा बहुत उठापटक होगा। अच्छा, लव लाइफ में एक चीज़ का ध्यान देना है, मंगल परेशान करेगा। बारहवें पे इसकी दृष्टि पड़ेगी, अष्टम दृष्टि सिंह राशि में बैठ करके अष्टम दृष्टि से आपके ट्वेल्थ हाउस को मीन राशि को देखकर प्रभावित करेगा। स्वास्थ्य के दृष्टि से पेट और लीवर की समस्या बढ़ेगी। उपाय भी हम बताएंगे। वृषभ राशि की बात कर लेते हैं। अगस्त महीना शिक्षा के लिए बहुत अनुकूलता रहेगी। पाँच से नौ के बीच कुछ अच्छे निर्णय होंगे। बारह से सोलह के बीच एजुकेशन लोन सैंक्शन हो सकता है। चौदह से बाईस के बीच में यात्रा भी हो सकती है। शिक्षा का मामला वृषभ राशि अगस्त महीना ठीक है। व्यापार कष्ट दे रहा है, बिजनेस की स्थिति ठीक नहीं है। शुरुआती समय दस तक तो बहुत परेशान करेगा, दस के बाद थोड़ा सा पाँव आपका मजबूती से रखा जाएगा। प्राइवेट सेक्टर में नौकरी में प्रमोशन नौ के नौ से लेकर सोलह के बीच में, नई नौकरी की संभावना पाँच से अट्ठारह के बीच में। वाहन सुख शुरुआत में ज़्यादा दिखाई देता है, बाद में थोड़ा सा परेशान करेगा। आ, सरकारी क्षेत्र वाले वृषभ राशि अगस्त महीने में प्रमोशन शुरुआत में ही हो सकता है, दस तारीख के अंदर अंदर में। ग्यारह से बाईस के बीच में कुछ परेशानियां बाहर भेजने की वजह से होंगी, आप जाना नहीं चाहेंगे। यात्रा है, वाहन के बाद मकान का सुख गवर्नमेंट सेक्टर वालों को मिल सकता है। दाम्पत्य जीवन उठापटक के साथ चलेगा। शुरुआती समय थोड़ा सा दस तारीख तक ध्यान दीजिएगा, उसके बाद ठीक रहेगा। लव लाइफ में बैलेंस बना रहेगा, एक दूसरे को सौहार्दपूर्ण स्थिति में आप लोग लाके खड़ा करेंगे। विश्वास डगमगाएगा नहीं, चिंता मत करिएगा, सब कुछ बहुत सुखद महसूस होगा। बाहरी लोगों का हस्तक्षेप ज़्यादा मत लीजिएगा लव लाइफ में। स्वास्थ्य, आंखों की तकलीफ, लीवर और किडनी की समस्या हो सकती है। जो लोग ड्रिंक वगैरह करते हैं, वृषभ राशि के हैं, उनको खास ध्यान देना होगा।
मिथुन राशि, अगस्त महीना 2021, शिक्षा के लिए अच्छा स्तर है, शिक्षा में मजबूती आएगी, कोई काम रुकने नहीं पाएगा, व्यापार अच्छा चलेगा। बिजनेस में जो परेशानियां थीं वो शुरू शुरू में 7-8 तक अगस्त तक निपटा लेंगे आप। कुछ हस्तक्षेप बाहरी तत्व का था, कुछ कर्ज की स्थिति थी, वो भी आप 16-17 तक निपटा लेंगे। नए बिजनेस को अभी आरंभ करने का विचार त्याग दीजिए। पार्टनरशिप में समस्या गंभीर होगी 22 से 28 अगस्त के बीच में। प्राइवेट सेक्टर, यहाँ पर मिथुन राशि वालों को मजबूती प्राप्त हो रही है, नई नौकरी की संभावना बनती है। हो सकता है कि कोई दोस्त आपकी मदद करे। 16 से 26 के बीच में आप कुछ बढ़िया अवार्ड पा सकते हैं। सरकारी क्षेत्र के लिए तनाव बढ़ेगा, स्थितियां आपके हाथ से बाहर जा रही हैं, नौकरी में बने रहना बहुत मुश्किल होगा, किसी न किसी तरह की जांच में उलझ सकते हैं 9 अगस्त से लेकर 28 अगस्त के बीच में। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ बहुत अच्छा समय बीतेगा, घूमने टहलने का कार्यक्रम बनेगा, परिस्थितियां बहुत अनुकूल हो रही हैं, सब कुछ बहुत सुखद दिखाई देता है। मिथुन राशि, अगस्त महीना, लव लाइफ, यहाँ पर 7 अगस्त तक तो जैसे लगेगा कि ब्रेकअप हो जाएगा, लेकिन 8 के बाद धीरे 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 स्थिति सुदृढ़ होगी, मजबूती पकड़ेगी। स्वास्थ्य के मामले में कमर दर्द बहुत परेशान करने वाला है, कुछ हाथ पांव में भी चोट चपेट की संभावना बनती है। उपाय हम बताएंगे, पहले कर्क वालों का बता देते हैं अगस्त महीना कैसा बीतेगा। शिक्षा के लिए 5 से लेके 22 अगस्त के बीच में सब कुछ बहुत अच्छा है। 5 के पहले और 22 के बाद ध्यान देना होगा, बीच में बिना ध्यान के भी सब अच्छा जाएगा। व्यापार तकलीफ बढ़ाएगा। 3 अगस्त से 19 अगस्त के बीच में रिस्क लेना भारी पड़ेगा। लेन देन में दिक्कत होगी, पैसे की किल्लत रहेगी, कोई प्रॉपर्टी डिस्पोज हो सकती है। प्राइवेट सेक्टर में अनुकूलता रहेगी। वाहन का सुख 5 से 9 के बीच में है। 12 से 18 के बीच में मकान संबंधी चिंता दूर होगी। नई नौकरी की संभावना 10 से 22 के बीच में है। सरकारी क्षेत्र में तनाव बढ़ रहा है, बॉस के साथ टकराव हो सकता है, कुछ दिन छुट्टी ले लीजिएगा। लंबी यात्रा अवॉइड करिएगा, परिस्थितियां आपके पक्ष में नहीं है। षड्यंत्रकारी लोग 16 से 28 के बीच में परेशान करेंगे। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा रहेगा, बच्चों की खुशखबरी मिलेगी, पति पत्नी के बीच सौहार्द रहेगा, ससुराल से रिश्ता मधुर हो जाएगा। लव लाइफ में उठापटक शुरुआत से ही बना रहेगा। लास्ट आते आते अगस्त का लास्ट होते होते अलगाव की उम्मीद बनती हुई दिखाई देती है। वाणी दोष बहुत दूषित करेगा। सेकेंड हाउस का सूर्य, सेकेंड हाउस का मंगल, लग्न का सूर्य कर्क में।
ध्यान दीजिएगा। लव लाइफ नहीं ठीक है, स्वास्थ्य बिल्कुल ठीक रहेगा, हड्डी उड्डी की दिक्कत थोड़ी बहुत थी वो भी दूर हो जाएगी। अब चारों के लिए उपाय क्या किया जाए? भैया एक तांबे का कड़ा पूरे महीने में पहन के रखिए दाहिने हाथ में। पहले से पहने हैं तो कुछ करने की जरूरत नहीं है। तांबा, कॉपर, महीना बीत जाएगा, निकाल के पूजा स्थान पर रख दीजिएगा। यही उपाय है। नो नॉनवेज एंड नो पत्थर। Thank you, बहुत बहुत शुक्रिया प्यार बनाए रखने के लिए। अनुमति दीजिएगा, नमस्कार।